एक भाई हैं नदीम सैयद राजस्थान से, कहते हैं कि मेरा कपड़े का बिजनेस है, इस सिलसिले में बाहर जाना होता है, वहाँ जहाँ मस्जिद मिलती है नमाज़ पढ़ लेता हूँ, फितना ना हो इसके लिए rafa yadain तर्क कर सकता हूँ। ये हमारे एक भाई हैं जो ये कह रहे हैं कि मैं बिजनेस करता हूँ, कारोबारी हूँ और कहीं जाता हूँ जहाँ पे rafaulyadain करने से इनको डर लगता है। वो कहते हैं कि अगर फ़ितना हो तो rafayadain कर सकता हूँ कि नहीं। तो देखिए शायद ऐसी जगहें बहुत कम हों कि जहाँ पे rafaulyadain करने पर कोई फ़ितना होता हो। बहुत सारी मस्जिदें हैं अल्हम्दुलिल्लाह, चाहे वो अहले हदीस हज़रात की हों या दूसरों की हों, rafaulyadain आप उसमें कर सकते हैं, कोई मसला नहीं, और यही होना चाहिए। मस्जिदों में इस तरह की कोई सख्ती तशद्दुद नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर वाक़ियतन ऐसा कुछ है कि आपको अपनी जान का ख़तरा है, वो आपको मार डालेंगे या ऐसा कुछ है, तो फिर फ़ितने का खौफ है तो चलिए ठीक है, आप rafayadain तर्क कर दिए किसी खौफ की वजह से, तो उसकी गुंजाइश हो सकती है। लेकिन उससे बेहतर ये है कि आप ऐसी जगह पे नमाज़ पढ़ें जहाँ पे आपको ऐसी कोई दुश्वारी का सामना ना हो। लेकिन बहरहाल अगर मजबूरी है तो जमात की भी अपनी जगह पर एक अहमियत है। ये कहना ठीक नहीं है कि आप rafayadain के खातिर सिर्फ अकेले नमाज़ पढ़ लो, बल्कि बेहतर है कि आप उनके साथ नमाज़ पढ़ो। फिर भी अगर आपको तसल्ली ना हो तो उसके बाद आप अलग से भी नमाज़ पढ़ सकते हो, लेकिन बहरहाल जमात के साथ नमाज़ पढ़ना ये बहुत अहमियत रखता है। हमारे बहुत सारे भाई छोटे छोटे मसले को लेकर ये कहते हैं कि जमात से नमाज़ ही नहीं पढ़ो, अकेले पढ़ लो। ठीक है, अकेले पढ़ लो आप, लेकिन जमात मत तर्क करो, क्योंकि नमाज का जो सेटअप है वो जमात के साथ है। जमात के बगैर नमाज का कोई तसव्वुर ही नहीं है, इल्ला कि कोई मजबूरी हो, कोई मसला हो, आदमी मजबूर हो तो अलग बात है, लेकिन अगर मजबूरी नहीं है तो आप जो है अकेले नमाज नहीं पढ़ सकते। इसी तरह से छोटी छोटी चीज़ों का बहाना करके भी आप अकेले नमाज नहीं पढ़ सकते हैं। इसलिए पूरी कोशिश कीजिए कि आपकी नमाज जमात के साथ हो। तो अगर ऐसी कुछ चीज़ें हैं जिनको आपको तर्क करना पड़े तो ठीक है, वो अगर रुकन नहीं है, यानी वो उसकी वजह से नमाज पे फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो उसे आप तर्क कर सकते हैं मजबूरी के तहत, क्योंकि आपका यकीदा है, आपका यकीन है, आपके पास हदीस मौजूद है, तो आप फिर से कहीं अलग से आप नमाज़ पढ़ लीजिए ताकि आपकी नमाज़ भी हो जाए rafa yadain वाली, और प्लस जो जमात है वो भी मिल जाए, यानी आप जमात से भी नमाज़ पढ़ रहे हैं और जो लॉस हुआ था आपने दोबारा उसको पढ़ लिया। तो इस तरह से आप ये अमल इख्तियार कर सकते हैं। तो इस तरह से आपकी जमात भी नहीं फ़ौत होगी और rafayadain अगर आप उसको करना चाहते हैं तो उसका सवाब भी आपको मिल जाएगा। लेकिन आप अगर दो बार नमाज नहीं पढ़ सकते, इतना आपके पास वक्त नहीं, इतनी आप हौसला नहीं दिखा सकते, तो बेहतर ऑप्शन ये है दोनों में कि आप जमात से नमाज़ पढ़ें, गरचे आपको rafayadain की कुर्बानी देनी पड़े, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अहमियत है। जमात के साथ नमाज़ करना यही असल नमाज़ है। उम्मीद है कि बात आपके लिए वाज़ेह हो गई होगी।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।